नमस्कार मैं हूँ राजकुमार आप देख रहे हैं हमारी खास रिपोर्ट कठुवा के बार नमबर 6 से आपको बताते चले कि एक तरफ हर वर्ष दो अक्तूबर को 15 दिन के लिए स्वच भारत अव्यान सरकार के तरफ से चला जाता है जिसमें प्रशाश्र भरचर को हिस्सा लेता है वहीं कठुवा प्रशाश्र भी अपनी इस कारेपनाली को आगे बढ़ाता है लेकिन जमीनी हकीकत क्या है जिए हम आज आपको दिखाएंगे बार नमबर 6 कठुवा से रोजाना साफ गंगी को उठाने वाला आटो आता है लेकिन बार नमबर 6 की गंगी को जिस कद नए अदाज करता है उसकी तस्वीर हम आपको दिखाएंगे यहां के लोगों से हमने बात करी है आपको बता दे कि कठुवा समें स्वच भारत अव्यान की किस कदर धजियां उडाई आ रही हैं यह आपको तस्वीरों में हम दिखाएंगे दिखा रहे हैं तो आगे देखि को स्वच बनाना है साफ सुत्रा बनाना है तो वहां के मुचिपल के सियो को भी यह देखना होगा कि कहना कि इस गंदगी को हटाया जाए और यहां के लोगों की मांग को पूरा किया जाए उनने अरोप लगाया कि पहले भी के वार वो इस बात को रख चुके हैं लेकिन अपने उन बच्चों का इलाज भी बड़े मुश्कल से करवा सके हैं तो उनकी एक ही मांग है कि वार नमबर छे में गंदगी को हटाया जाए और साफ सुत्रा बनाया जाए तांकि सवच्टा को आगे बढ़ा कर मानने परधामंत्री मोधी जी के उस सुनारे को आगे अब जी मेरा नार केश करनार है मैं बार नमबर शेजर रूना तो नारा यड़ा है शे मिन वे या नहीं को कड़ना था नहीं को कुछ करना था है मेरे दो बच्चे बमार यह दिंगू करने हैं तो नहीं को नाल करना था है तो नहीं को नाल करना था है करना के तो वे यहां भाहि था करना के यह करा था है को नहीं कर था था बकर शको कि अ कर भान था है बंदे पर जिरो थे साफ करा हुथुगा, फो क्या हला हुआ।